सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत है अनवरत बेंच की क्लास नंबर चार में। दोस्तों, कल हमने गाय की नस्लों वाला टॉपिक है वो स्टार्ट किया था अनवरत बेंच के अंतर्गत। और दोस्तों, हमने उस वीडियो में गाय के बारे में बेसिक जानकारियाँ वो देखी थी। उस जानकारी में हमने गाय में गुणसूत्र संख्या कितनी होती है, इसके अलावा देसी गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है, उसकी क्या विशेषताएँ हैं, विदेशी गाय का क्या वैज्ञानिक नाम है, क्या विशेषताएँ हैं, वो देखा था। उसके बाद में हमने गाय है वो किस जगत से संबंध रखती है, उसका संघ कौन सा है, उसका क्लास कौन सा है, ऑर्डर कौन सा है, ये सारी बातें हमने कर ली थी। और द्विनाम पद्धति के आधार पे गाय का वैज्ञानिक नाम हमने देखा था, जिसमें बोस जीनस को रिप्रेजेंट करता है, इंडिकस जाति को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। उसके बाद में हमने जो गाय है उनकी स्थिति देखी थी, यानी भारत में कुल कितनी गाय हैं और भारत में ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें सर्वाधिक गायें हैं, तो हमने पश्चिम बंगाल के बारे में पढ़ा था। और हमारे राजस्थान का स्थान कौन सा है गायों के मामले में, तो छठा स्थान है, ठीक है। इसके अलावा हमने बात कर ली थी कि विश्व में सर्वाधिक गायों वाला देश कौन सा है, तो आप कहेंगे ब्राजील। और भारत की रैंक कौन सी है, यानी भारत का स्थान कौन सा है, तो दूसरा, ये भी हमने बात कर ली थी। इसके अलावा हमारे राजस्थान में कितनी गायें हैं और राजस्थान के कौन से जिले में सर्वाधिक गायें हैं, तो हमने बीकानेर की बात की थी। उसके बाद में न्यूनतम गायें किस जिले में है, तो हमने धौलपुर की बात की थी। तो इतनी बातें हमने कर ली थी। अब दोस्तों हम यहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं, यानी गाय का गर्भकाल, मध्यकाल, मध्य चक्कर, उसके बाद में नाड़ी दर, श्वसन दर, इन पे हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे गाय का गर्भकाल। तो सबसे पहले मैं इस शब्द का जो आपको मतलब है वो समझा देता हूँ। गर्भकाल क्या होता है, यानी गाय का गर्भ धारण करने से लेकर जो बच्चा देने की प्रक्रिया है, यानी बच्चा देने की प्रक्रिया को हम काविंग बोलते हैं, उस के मध्य का जो समय है उसको बोलते हैं गर्भकाल। तो गाय में गर्भकाल कितना होता है, तो याद रखेंगे नौ महीने नौ दिन। और भैंस में बात करें तो दस महीने दस दिन, ठीक है। और दिनों में बात करें तो तीन सौ दस दिन भैंस में होता है, जबकि गाय में बात करें तो आपको मिलेगा दो सौ उन्यासी से लेके अस्सी या फिर इक्यासी, ठीक है। तो ये रेंज रहती है, यानी दो सौ उन्यासी से लेके दो सौ अस्सी इक्यासी दिन है वो गाय का गर्भकाल का समय है। तो आप याद रखेंगे गाय में गर्भकाल नौ महीने नौ दिन या फिर दो सौ उन्यासी से लेके अस्सी इक्यासी तक, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं, दो शब्द हमारे सामने आ रहे हैं, एक तो मध्यकाल, एक मध्य चक्र, एक स्ट्रेस पीरियड, दूसरा स्ट्रेस साइकिल। इनका मतलब समझेंगे दोस्तों। मध्यकाल क्या है, यानी मध्यकाल क्या है, तो दोस्तों बात करते हैं मध्यकाल की। मध्यकाल यानी कोई भी मादा पशु है उसमें एस्ट्रोजन हार्मोन है, उसका स्तर बढ़ना कहलाता है मध्यकाल। और हमारे गांव वाली भाषा में बात करें तो जैसे हम देखते हैं घरों में कि गाय बोल गई या फिर गाय पाले में, ठीक है, ऐसे शब्द हैं वो यूज किए जाते हैं। तो मध्यकाल वही होता है। तो दोस्तों मध्यकाल जब आता है तो उस समय हम क्या करते हैं, गाय के अंदर जो मादा यानी गाय है उसके या तो हम कृत्रिम गर्भाधान करवाते हैं या फिर उसको प्राकृतिक रूप से जो है गर्भाधान करवाते हैं। तो प्राकृतिक रूप में हम उसको सांड के पास ले जाते हैं। तो उस समय यानी जब गाय में ये जिसे हीट यानी मध्यकाल को हीट पीरियड भी बोलते हैं, तो गाय बोलती है उस समय कितने समय के बाद हमें गर्भाधान है वो करवाना चाहिए, यानी सर्विंग गाय की करवानी चाहिए। यानी टर्मिनोलॉजी हम पढ़ेंगे तो उसमें हम पढ़ेंगे कि गाय में जो मैथुन क्रिया है यानी मेटिंग क्रिया है या फिर ओन यौन क्रिया है, कोपुलेशन है, उसको हम बोलते हैं सर्विंग। ठीक है, गाय भैंस में सर्विंग बोलते हैं। तो सर्विंग हमें कब करवानी चाहिए, यानी मध्यकाल के दौरान। तो दोस्तों मध्यकाल में 10 से 24 घंटे के मध्य, तो ये आप याद रखेंगे। अब हम दूसरा शब्द देख लेते हैं मध्य चक्र। मध्य चक्र क्या होता है? तो दोस्तों एक मध्यकाल से लेके दूसरे मध्यकाल तक के मध्य जो ये समय है इसको बोलते हैं मध्य चक्र। यानी मध्यकाल गाय में आया, यानी गाय में हम कहते हैं कि वैज्ञानिक तौर पे बात करें तो एस्ट्रोजन हार्मोन का स्तर बढ़ा, तो उस समय गाय में सेक्सुअल डिजायर है वो उत्पन्न हुई, उस समय हम गाय की क्या सर्विंग करवाएंगे। तो दोस्तों अगर किसी कारणवश गाय में पहला जो मध्य काल आया, स्ट्रेस पीरियड आया, उस समय हम सर्विंग नहीं करवा पाए, तो उसके बाद में दूसरा जो स्ट्रेस पीरियड है वो कब आएगा, तो वो 21 दिन के मध्य आएगा, यानी 21 दिन का जो ये समय है ये कहलाता है मध्य चक्र। ठीक है, तो आप याद रखेंगे। तो यहाँ पे मध्यकाल और मध्य चक्र आपको समझ में आ गया। मध्यकाल आपसे पूछे तो आप कहेंगे 10 से 24 घंटे, और मध्य चक्र पूछे तो आप कहेंगे 21 दिन। उसके बाद में हम बात करते हैं कि जो गाय है उसमें नाड़ी दर प्रति मिनट कितनी होती है। तो दोस्तों गाय में नाड़ी दर है वो प्रति मिनट 40-50 होती है, यानी 40 से 50 तक होती है नाड़ी दर प्रति मिनट। और दोस्तों गाय में नाड़ी दर का पता कहाँ से लगाया जाता है? तो दोस्तों गाय के पूंछ में एक धमनी होती है, उसको पकड़कर गाय में नाड़ी दर है उसको गिना जाता है। और वो धमनी कौन सी है? तो आप कहेंगे कॉक्सीजियल, कॉक्सीजियल धमनी। तो ये भी आप यहाँ पे लिख लेंगे कि गाय के पूंछ के अंदर एक धमनी होती है, उसको पकड़कर गाय में नाड़ी दर का पता किया जाता है। तो आप याद रखेंगे कौन सी धमनी, कॉक्सीजियल धमनी, कॉक्सीजियल धमनी। तो ये आप याद रखेंगे। और ये दोस्तों गाय में कहाँ पे होती है? तो आप कहेंगे पूंछ में। तो गाय के पूंछ में ये होती है। गाय भैंस में जो नाड़ी दर है वो ज्ञात की जाती है कॉक्सीजियल ध्वनि, आप याद रखेंगे। उसके बाद हम बात करते हैं कि गाय में श्वसन दर कितनी होती है। तो दोस्तों गाय में हमारे सामने दो आंकड़े आते हैं, एक तो 20 से 25 मिनट, जो कि दोस्तों जो आपकी ट्वेल्थ की एग्रीकल्चर की बुक है उसमें लिखा हुआ है कि गाय में श्वसन दर है वो 20 से 25 प्रति मिनट, जबकि और अलग हम बात करें तो कई बार ये भी माना जाता है कि गाय में श्वसन दर है वो 12 से 16।
मिनट प्रति मिनट, ठीक है। तो दोनों आप याद रखेंगे 20 से 25 प्रति मिनट या फिर 12 से 16 बार प्रति मिनट, तो ये आप याद रखेंगे। अब उसके बाद में बात करते हैं कि गाय के शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है और जो ये तापमान देखा जाता है शरीर का पशुओं में वो किस अंग से, तो आप कहेंगे गाय में गुदा से। गाय का जो गुदा है वहाँ से हम क्या करते हैं, किस यंत्र का उपयोग करते हैं, तो क्लिनिकल थर्मामीटर का। दोस्तों गुदा है उसमें एक श्लेष्मिक झिल्ली होती है, उसको हम थर्मामीटर उसको टच करते हैं, उससे हमें गाय के शरीर का सामान्य तापमान है वो पता चल जाता है। और ये दोस्तों कितना होता है, तो आप कहेंगे अड़तीस पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस। अड़तीस पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस क्या होता है, गाय का शारीरिक या सॉरी शरीर का तापमान होता है। गुदा से मापते हैं, यंत्र कौन सा, क्लिनिकल थर्मामीटर। अब उसके बाद में बात करते हैं दोस्तों गायों में दांतों की संख्या। तो दोस्तों ये पहला टॉपिक मैंने आपको करवाया था कि पशुओं में हम उम्र ज्ञात किस प्रकार करते हैं, तो हम दांतों के आधार पे उसमें मैंने आपको सारे दांत बताए थे और जो वयस्क गाय है उसका स्थायी दंत सूत्र भी मैंने आपको बताया था। तो गायों में दांतों की संख्या बत्तीस होती है और डिटेल से अगर आपको पढ़ना है तो वो आप पहला वाला वीडियो जो देख लेना, जो क्लास हमारी अनवरत बेंच के अंतर्गत जो पहली क्लास लगी थी उसमें मैंने आपको ये करवाया था, तो आप याद रखेंगे। और अगर आपको डिटेल से ये देखना है तो आप पहली क्लास है वो जाके देख लें, वो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। यानी आप जैसे ही हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएंगे तो आपको पशु परिचर भर्ती 2023 के नाम से प्लेलिस्ट मिलेगी, उसमें आपको पहला ही वीडियो मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। अब दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हम बात करने वाले हैं, कौन कौन से क्वेश्चन। तो दोस्तों जब हम गायों के बारे में पढ़ते हैं तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन एग्जामिनर के जो फेवरेट क्वेश्चन होते हैं वो ये होते हैं कि कौन सी गाय है वो सर्वाधिक दूध है वो देती है। तो दोस्तों जब हम बात करते हैं देसी और विदेशी गाय की, तो देसी गाय जो यानी हमारे भारत में पाई जाती है, तो हम कह सकते हैं कि भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय कौन सी है या गाय की नस्ल कौन सी है, तो हम कहेंगे साहिवाल। यानी जो साहिवाल है वो गाय की ऐसी नस्ल है जो भारत में सर्वाधिक दूध देती है, ठीक है। अब हम बात करें कि विदेशों में यानी ऐसी विदेशी नस्ल कौन सी है जो सर्वाधिक दूध है वो देती है, यानी विदेशी नस्ल कौन सी है गाय की, तो नाम आता है एच एफ होलिस्टियन फ्रीजियन, जो कि हॉलैंड या नीदरलैंड जिसे हम बोलते हैं उस देश की क्या है ये एक नस्ल है। तो दोस्तों याद रखेंगे दोनों बातें कि हमारे भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय की नस्ल कौन सी है, तो आप कहेंगे साहिवाल। और ऐसी विश्व में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय की नस्ल कौन सी है, तो आप कहेंगे एच एफ होलिस्टिन फ्रीजियन। और दोस्तों किस देश की है, तो आप कहेंगे हॉलैंड या फिर इसे बोलते हैं नीदरलैंड।
तो ये नीदरलैंड या हॉलैंड की क्या है, एक नस्ल है गाय की, जिसका नाम है एच एफ होलिस्टिन फ्रीजियन, जो कि विश्व में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय की नस्ल है। इसके अलावा दोस्तों दूसरा क्वेश्चन क्या आता है वो हम देख लेते हैं कि गाय की ऐसी कौन सी नस्ल है जिसके दूध में सर्वाधिक वसा यानी फैट है वो पाई जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, चार क्वेश्चन बनते हैं। तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भारत की गाय की वह नस्ल जिसके दूध में सर्वाधिक वसा होती है, तो आप कहेंगे कांकरेज। कांकरेज जो नस्ल है उसके दूध में सर्वाधिक वसा होती है। अगर आपसे विदेशी पूछे कि विश्व में गाय की वह नस्ल जिसके दूध में सर्वाधिक वसा होती है, तो आप कहेंगे जर्सी। जर्सी दोस्तों, जर्सी द्वीप की क्या है, गाय है। और जर्सी द्वीप दोस्तों कहाँ पे है, तो ये इंग्लिश चैनल में है। और दोस्तों इंग्लिश चैनल कहाँ पे है, तो दोस्तों इंग्लैंड और फ्रांस देश के मध्य जो पानी का बहुत बड़ा क्षेत्र है उसको इंग्लिश चैनल बोलते हैं। इसी इंग्लिश चैनल में क्या है आपका जर्सी द्वीप है, और इस द्वीप की क्या है ये गाय है जिसका नाम है जर्सी गाय। इसी द्वीप, द्वीप के ऊपर इसका नाम पड़ा है जर्सी गाय। तो दोस्तों विदेशी नस्ल आपसे पूछे जिसके दूध में सर्वाधिक वसा है तो जर्सी, अगर देसी पूछे तो कांकरेज। और दोस्तों कांकरेज हम पढ़ेंगे कि स्वाई चाल हेतु प्रसिद्ध है, ये भी आप याद रखेंगे, आगे हम पढ़ लेंगे इसके बारे में, कांकरेज के बारे में। स्वाई चाल हेतु प्रसिद्ध गाय की नस्ल कौन सी है, तो कांकरेज। और दोस्तों कांकरेज देसी गायों में ऐसी नस्ल है जिसके दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है। और दोस्तों भैंस में हम पढ़ते हैं कि भैंस में सर्वाधिक दूध देने वाली जो भैंस की नस्ल है वो मुर्रा है। और बात करें कि भैंस की वह नस्ल जिसके दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है वो आपकी भदावरी, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन ऐसे याद रखिए, ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनर बहुत ज़्यादा पूछता है तो आप याद रखेंगे। अब हम पढ़ते हैं कि भारत में जो कुल गाय की रजिस्टर्ड ब्रीड है वो कितनी है, तो वर्तमान में दोस्तों तिरपन है। पहले दोस्तों बात करें तो पचास थी, लेकिन हाल ही में यानी हम बात करेंगे कि तीन नस्लें हैं वो और ऐड की गई है, तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन दोस्तों सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि जो भारत है उसमें पशुओं की नस्लों को पंजीकरण कौन सी संस्था करती है, तो दोस्तों नाम आता है एन बी ए जी आर, जिसे हिंदी में बात करें तो राष्ट्रीय पशु अनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो करनाल, कहाँ पे है, करनाल हरियाणा में। इंग्लिश में बात करें तो national bureau of animal genetic resource, जो कि कहाँ पे है, करनाल हरियाणा में। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा इसकी स्थापना हुई थी 21 सितंबर, 21 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी की, और उस समय उसका हेडक्वार्टर था बेंगलुरु में। लेकिन अगले ही साल यानी उन्नीस सौ पिचासी में क्या किया गया, इसका ट्रांसफ़र किया गया और इसे करनाल हरियाणा में लाया गया। तो दोस्तों याद रखेंगे national bureau of animal genetic resource स्थापना के समय मुख्यालय कहाँ पे था, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, आप कहेंगे बंगलुरु, लेकिन उन्नीस में अगले ही साल कहाँ पे इसका जो हेडक्वार्टर है वो लाया गया करनाल हरियाणा में। और इसका काम क्या है, तो दोस्तों ये भारत में जितने भी पशुओं की नस्लें हैं उनको पंजीकृत करता है। और गाय की वर्तमान में कुल पंजीकृत नस्लें कितनी हैं, तिरपन। तो एन बी ए जी आर के बारे में भी आप याद रखेंगे, इसकी स्थापना कब हुई, इसका मुख्यालय कहाँ पे है। क्वेश्चन फेवरेट रहता है एग्जामिनर का। अब हम बात करते हैं कि गाय की जो हाल ही में यानी 31 अगस्त 2022, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है, एग्जामिनर पक्का पूछेगा। और ये आप क्वेश्चन आपको याद रखना है कि 31 अगस्त 2022 क्या हुआ कि हमारे भारत में पशुओं की जो टोटल नस्ल थी 31 अगस्त से पहले पहले उनकी संख्या थी 202, लेकिन 31 अगस्त 2022 को क्या किया गया, 10 नस्लें और ऐड की गई और वर्तमान में टोटल हमारे यहाँ पे भारत में कुल पशुओं की नस्ल की बात करें तो 212 पशुओं की नस्लें हैं। अब वह 10 नस्लें कौन सी है, यानी कौन कौन से पशुओं की जोड़ी गई, उनमें से 10 में से दोस्तों तीन हमारे गाय की जोड़ी गई। तो गाय की तीन कौन कौन सी है, उनमें एक राजस्थान की भी है, इंपॉर्टेंट रहेगी। तो गाय की पहली जोड़ी गई कंथानी, जो कि दोस्तों महाराष्ट्र की क्या है, यानी महाराष्ट्र की गाय की नस्ल है। उसके बाद में हमारे राजस्थान की सबसे इंपॉर्टेंट एग्जामिनर पक्का पूछेगा कि हाल ही में एन बी ए जी आर के द्वारा राजस्थान की न्यूनतम नस्ल गाय की नस्ल कौन सी जोड़ी गई है, तो सांचोरी। सांचोरी दोस्तों राजस्थान, जिसके बारे में यानी हमारे राजस्थान की ये गाय की नस्ल है, जिसके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे कि कौन से ये जिलों में पाई जाती है। सांचोरी दोस्तों नाम सांचौर जिले पे, ठीक है, यानी अभी वर्तमान में देखें तो सांचोरी है वो सांचौर जिला बन गया है, तो सांचौर जिले की है। तो याद रखेंगे सांचोरी है वो राजस्थान में यानी हाल ही में रजिस्टर्ड की गई राजस्थान की एक नस्ल है। और ये मैसीलम याद रखेंगे मेघालय की है। तो दोस्तों ये तीन गाय की न्यूनतम पंजीकृत नस्लें हैं, एक तो है कंथानी जो कि महाराष्ट्र की है, एक सांचोरी ये तो आपको याद ही रखनी है, तीसरी आती है मैसीलम जो कि मेघालय की है, इसको भी आप याद रख लीजिएगा क्योंकि एग्जामिनर आपको चार नस्लें दे देगा और उनका कौन सा राज्य से संबंधित है वो दे देगा। तो ये तीन ये दे दे और एक और उठा ले, तो इस प्रकार मिलान कीजिए, ऐसा क्वेश्चन दे सकता है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए भारत में पशुओं के कुल पंजीकृत नस्लें, तो यह भी मैंने आपको बताया 212। और दोस्तों हाल ही में 31 अगस्त 2022 को N B A G R National Bureau of Animal Genetic Resource के द्वारा 10 नई नस्लें पशुओं की पंजीकृत की गई, रजिस्टर्ड की गई। उनमें से तीन गाय की जो मैंने आपको बता दी, तीन बकरी की जो हम बकरी पढ़ेंगे उसमें बात करेंगे, तीन सुअर की और एक भैंस की, ठीक है।
तो भैंस जब हम पढ़ेंगे, गाय के बाद में भैंस ही पढ़ेंगे तो उसमें हम बात करेंगे कि भैंस की कौन सी नस्लें हैं वो जोड़ी गई है। तो वर्तमान में बात करें भैंस की बीस रजिस्टर्ड है, यानी उससे पहले कितनी थी? उन्नीस। अभी हाल ही में एक जोड़ी गई है तो इकतीस अगस्त 2022 के बाद बात करें तो भैंस की कुल कितनी नस्लें हैं तो बीस। ठीक है, ऐसे याद रखेंगे, जब हम भैंस पढ़ेंगे तो उसके बारे में हम पूरी चर्चा करेंगे। अब हम देख लेते हैं कि दोस्तों कुछ संकर नस्लें हैं जो कि N D R I, national dairy research institute, Karnal, Haryana. तो दोस्तों दो बड़ी संस्थाएँ करनाल हरियाणा में स्थित हैं और ये एग्जामिनर में, यानी जो एग्जामिनर है बहुत बार पूछता है और बहुत सारे जो भी भारत में एग्जाम होते हैं उनमें ये पूछा जाता है कि एन बी ए जी आर का मुख्यालय कहाँ पे है, तो आप कहेंगे करनाल हरियाणा। और एन डी आर आई इसका मुख्यालय कहाँ पे है, इसका भी करनाल हरियाणा में। National dairy research institute, Hindi में बोले तो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान, करनाल हरियाणा। दोस्तों सबसे पहले इसकी स्थापना देख लेते हैं, उसके बाद में इसके द्वारा विकसित संकर नस्लें देखेंगे। ठीक है, यानी संकर नस्लें जिसमें दो गाय की दो या तीन नस्लें हैं उनका क्रॉस करवाया जाता है, उसके बाद में जो नस्लें बनती हैं उनको बोलते हैं संकरण नस्लें। तो दोस्तों संकर नस्लों से पहले हम पढ़ लेते हैं कि जो नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है इसकी स्थापना कब हुई, तो आप कहेंगे 1923 में, और 1955 में ये आ गया करनाल हरियाणा। यानी 1923 में जब इसकी स्थापना हुई थी ये भी बंगलुरु में था, ठीक है, लेकिन 1955 में इसको करनाल हरियाणा में लाया गया। तो दोस्तों दो संस्थाएँ हैं जो कि वर्तमान में करनाल हरियाणा में है, लेकिन उनकी स्थापना हुई थी तब वह कहाँ पे थी, तो बंगलुरु में थी। तो दोस्तों याद रखेंगे एन बी ए जी आर जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी, इक्कीस सितंबर उन्नीस सौ चौरासी, कहाँ पे हुई थी, बेंगलुरु में। लेकिन अगले ही साल उसका ट्रांसफर करके हेडक्वार्टर कहाँ पे लाया गया, करनाल हरियाणा में। इसी प्रकार एक महत्वपूर्ण संस्था आती है नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, जिसकी स्थापना 1923 में हुई बेंगलुरु में, लेकिन 1955 में उसका मुख्यालय करनाल हरियाणा में ट्रांसफर कर दिया गया। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि जो करनाल हरियाणा है, यानी जो ये इंस्टीट्यूट है करनाल हरियाणा में, उसके द्वारा गाय की जो कितनी संकर नस्लें हैं विकसित की गई है, तो नाम आता है दो नस्लों का। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जब ये इसकी स्थापना हुई थी 1923 में बेंगलुरु में, तो उसमें उसका नाम अलग था, यानी एन डी आर आई का पहले नाम कुछ और हुआ करता था जब उसकी स्थापना हुई थी, तो वो क्या नाम था, तो आप कहेंगे imperial institute of animal husbandry and dairying. तो आप याद रखेंगे एन डी आर आई का स्टार्टिंग में क्या नाम था, तो imperial institute of animal husbandry and dairying. ठीक है, ये भी याद रखेंगे। अब हम बात करते हैं जो नस्लें विकसित की गई है एन डी आर आई के द्वारा, वो कौन सी हैं। और दोस्तों क्लास आपको कैसी लग रही है आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और अगर आपको अच्छी लग रही है तो इसको लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा, जिससे मेरा हौसला है वो बढ़ेगा और मैं आपके लिए अच्छे से अच्छा जो कंटेंट है आपके लिए लेकर आऊँ। तो दोस्तों करते हैं आगे स्टार्ट। एनडीआरआई है, उसके द्वारा दो नस्लें वो विकसित की गई, यानी संकर नस्लें, एक तो करण स्विस, एक करण फ्रिज। अब देखिए करण फ्रिज, अभी मैंने आपको बताया था अच्छा फ्रीजियन होलिस्टीन। तो दोस्तों कर्ण फ्रिज है ये होलिस्टियन फ्रीजियन और थार पार के द्वारा, यानी जो थार पार का नस्ल है, इन दोनों का क्रॉस करवाया गया और विकसित की गई, यानी कर्ण फ्रीज, होलिस्टियन फ्रीजियन और थार पारकर का क्रॉस है। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप कर्ण स्विस याद कर लो। कर्ण स्विस यानी इसमें स्विस से याद रखेंगे ब्राउन स्विस, और यहाँ पे स्विस में लास्ट में से है तो याद रखेंगे साहिवाल। तो दोस्तों करण स्विस, ब्राउन स्विस और साहिवाल का क्या है, क्रॉस है, तो इसे आप याद कर लेंगे। उसके बाद में कर्ण फ्रिज बचता है तो आप थार पार का नाम याद रखेंगे और फ्रिज में फ्रीजियन याद ही है आपको, तो याद रखेंगे कर्ण स्विस में ब्राउन स्विस और साहिवाल का क्रॉस है, कर्ण फ्रिज यानी होलिस्टिन फ्रीजियन और थार पारकर का क्रॉस है, तो आप याद रखेंगे। उसके बाद में दोस्तों बात करते हैं, ये देखिए ये जो नस्ल है आपको कौन सी है, आप बताइए, कर्ण स्विस है या कर्ण फ्रिज है। तो दोस्तों अगर आपने होलिस्टिन फ्रीजियन गाय है वो देखी होगी तो उस गाय में वो गाय है आधी काली होती है, आधी क्या होती है, व्हाइट होती है, यानी उसमें व्हाइट और ब्लैक क्या है, स्पॉट होते हैं, धब्बे होते हैं। तो ये देखिए इसमें कुछ होलिस्टिन फ्रीजियन के लक्षण आपको, यानी उसका कलर आ रहा है, तो ये कौन सी है, करण फ्रिज, जो कि किसका क्रॉस है, तो आप कहेंगे करण स्विस तो स्विस और साहिवाल का है, यानी ब्राउन स्विस और साहिवाल का है, लेकिन कर्ण फ्रिज होलिस्टिन फ्रीजियन और थार पारकर का। तो आप याद रखेंगे ये मैंने आपको कर्ण फ्रिज गाय है वो दिखा दी, ये उसकी फोटो है, एनडीआरआई के द्वारा विकसित की गई। अब हम बात करते हैं दोस्तों, ये मैंने आपको ये कहाँ पे आ गया, हाँ आगे हम बात कर लेते हैं दोस्तों, जो मैंने कुछ बातें आपको बता दी थी पहले ही, वो बातें यहाँ पे लिखी हुई है, वहाँ पे ऊपर ये लिखी हुई नहीं थी कि विश्व में सर्वाधिक गायों वाला देश कौन सा है, तो ब्राजील, और भारत का स्थान कौन सा है, तो आप कहेंगे सेकंड। और दोस्तों यहाँ पे दो महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो मैंने आपको कल बता दिए थे, एक बार फिर से बता देता हूँ। आपसे पूछेंगे कि बीसवीं पशु गणना 2019 के अनुसार भारत में सर्वाधिक पाया जाने वाला पशु कौन सा है, तो आप कहेंगे गाय, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछेंगे कि बीसवीं पशु गणना 2019 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक पाए जाने वाला पशु कौन सा है, बकरी, याद रखेंगे, ठीक है। तो आपको ये दो बातें याद रखनी है, यानी भारत में सर्वाधिक पाया जाने वाला पशु कौन सा है, गाय। और हमने पढ़ा था कि भारत में गाय कितनी है, तो एक सौ बानवे पॉइंट उनचास मिलियन।
और राजस्थान में हम बकरी जब पढ़ेंगे तो उसमें मैं आपको बताऊंगा कि बकरी है वो संख्या कितनी है, तो बीस पॉइंट चौरासी मिलियन। और दोस्तों हमारा बकरी के मामले में पूरे भारत में यानी सर्वाधिक बकरी की बात करें तो राजस्थान में है, और राजस्थान में सर्वाधिक पाए जाने वाला पशु भी कौन सा है, बकरी। यानी ऑप्शन में आपको क्वेश्चन किस प्रकार आएगा कि राजस्थान में सर्वाधिक पाए जाने वाला पशु है बकरी, भेड़, गाय, भैंस, तो आप कहेंगे बकरी। इसी प्रकार क्वेश्चन आएगा कि भारत में सर्वाधिक पाए जाने वाला पशु है बकरी, गाय, भेड़, भैंस, तो आप कहेंगे गाय। ठीक है, भारत का नाम है तो गाय, राजस्थान का नाम है तो बकरी। उसके बाद में दोस्तों हम पढ़ेंगे कि भारत में जो गाय हैं उनका वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है। तो दोस्तों तीन प्रकार से वर्गीकरण आता है गायों का, यानी गायों का उपयोगिता के आधार पर यह वर्गीकरण हम कह सकते हैं। तो पहला है ऐसी गाय जिनको दूध उत्पादन हेतु पाला जाता है वो कहलाती है दुधारू गाय। ठीक है, दूसरी जो कैटेगरी आती है उसमें हम बात करते हैं कि ऐसी गायें की नस्लें जिनको बोझा ढोने के लिए काम में लिया जाता है या फिर कृषि कार्यों के लिए काम में लिया जाता है वो कहलाती है भारवाहक नस्लें। ठीक है, उसके बाद में तीसरी जो कैटेगरी आती है वो आती है द्विप्रयोजनी, यानी ऐसी गाय की नस्लें जिनको दूध साथ साथ में बोझा ढोने या फिर कृषि कार्य, यानी ये जो मल्टीपर्पज कार्यों के लिए काम में लिया जाता है एक से अधिक, उनको बोलते हैं द्विप्रयोजनी नस्लें। ठीक है, तो ये तीन प्रकार का वर्गीकरण है। इसमें हम देखेंगे कि दुधारू नस्लें कौन सी हैं, भारत में जो गाय की नस्लें उनमें कौन सी दुधारू है, कौन सी भारवाहक है, कौन सी द्विप्रयोजनी है। ठीक है, तो ये सारी बातें हम करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं दुधारू नस्लों की। तो दोस्तों जो दुधारू नस्लें हैं उनकी ट्रिक है सरस गाय दूध। अब दोस्तों सरस को मैं इसे लिख दूंगा एस आर एस, सरस, और जी से गाय, तो मैंने गाय न लिख के जी लिख दिया, और दूध यानी डी। तो इससे आप याद रख सकेंगे कि एस से साहिवाल, आर से राठी, फिर एस आया, फिर आप कहेंगे सिंधी, उसके बाद जी आया तो आप कहेंगे गिर, और डी से देवनी। तो आप याद रखेंगे सरस गाय दूध, सरस गाय दूध, ये दुधारू जो गाय की नस्लें हैं उनकी ट्रिक है सरस गाय दूध, यानी एस से साहिवाल, आर से राठी, एस से फिर सिंधी, फिर जी से गिर, डी से देवनी। ठीक है, और देवनी का उत्पत्ति स्थान एनबीजीआर के अनुसार आप याद रखेंगे महाराष्ट्र और कर्नाटक। ठीक है, अब हम दूसरी ट्रिक देखते हैं जो कि यानी दूसरी कैटेगरी आती है भारवाहक नस्लें। उसमें कौन सी नस्लें आती है तो एक बार नाम याद करेंगे, नागौरी, मालवी, खैरीगढ़, कंगायम, गंगातीरी, अमृत महल, पंवार, बरगूर, कैनकथा, हलीकर, बेचोर, खिलारी, ये इतनी जो नस्लें हैं वो भारवाहक नस्लें हैं गाय की। अब इनको ट्रिक से याद करेंगे, ट्रिक को दो तीन बार पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। ट्रिक क्या है कि गोरी और मालवी दो क्या हैं, लड़की हैं गोरी और मालवी, ये क्या करती हैं कि खैरीगढ़ के गंगा मेल में जाती है, यानी गोरी और मालवी खैरीगढ़ के गंगा मेल में जाती है। और गंगा मेल में कौन बैठे हैं तो आप कहेंगे पंवार गुरु। गंगा मेल में कौन बैठे हैं, पंवार गुरु। और ये पंवार गुरु से जाके क्या करती है, कत्था लेती है, यानी कत्था लेती है और ये कत्था लेकर बच्चों को खिला रही है। तो इस प्रकार आप याद रखेंगे। अब कहेंगे आपको पता कैसे चलेगा कि ये ट्रिक बार बार की है, तो आप जैसे गोरी नाम लेंगे तो आपको नाम याद आएगा नागौरी। और दोस्तों नागौरी आप सभी को पता होगा कि हमारे राजस्थान की सर्वोत्तम भारवाहक नस्ल है, यानी राजस्थान की सबसे अच्छी भारवाहक नस्ल कौन सी है, नागौरी। तो आप गोरी से याद रखेंगे। ट्रिक को एक बार फिर से पढ़िएगा मेरे साथ कि गोरी और मालवी है वो खैरीगढ़ के गंगा मेले में जाती है और खैरीगढ़ के गंगा मेले में कौन बैठा है, यानी कौन बैठे हैं, तो आप कहेंगे पंवार गुरु। और पंवार गुरु से जाके दोनों कत्था लेती है और कत्था लेकर बच्चों को खिला रही है। इस प्रकार दिमाग में एक चित्र है वो क्रिएट कीजिए, ठीक है। इस प्रकार आप याद रख सकते हैं। अब देखिए गोरी से नागौरी, मालवी से मालवी, खैरीगढ़ से खैरीगढ़, के से कंगायम जो कि तमिलनाडु की क्या है, एक गाय की नस्ल है। उसके बाद में गंगा से गंगातीरी, महल से अमृत महल। इसके बारे में बात करेंगे कि भारत में सबसे अच्छी भारवाहक नस्ल कौन सी है, तो अमृत महल। उसके बाद में में से कोई नहीं है, पंवार से पंवार, गुरु से बरगुर, गुर ऐसे गुरु, ऐसे प्रकार याद रखेंगे बरगुर। तो बरगुर और कंगायम तमिलनाडु की दोनों की है। उससे बाद में बात करें कथा, तो कैन कथा। उसके बाद में लेकर हलीकर, लेकर हलीकर, तो ये हलीकर हो गई। उसके बाद में बच्चों से बेचोर, उसके बाद में खिला से खिलारी, प्रकार ये याद रखेंगे ट्रिक, ठीक है। तो दोस्तों ये ट्रिक आपको याद हो गई। अब हम बात कर लेते हैं कि ये जो भारवाहक नस्लें हैं, नागौरी, मालवी, खैरीगढ़, कंगायम, गंगातीरी, अमृतमहल, पंवार, बरगूर, कैनकथा, हलीकर, बेचोर, खिलारी, ये सारी जो भारवाहक नस्लें हैं इनमें कौन सी जो गाय की नस्ल है उनकी स्पेशल विशेषता कौन सी है, ठीक है, वो हम देख लेते हैं। तो दोस्तों अमृत महल आती है जो कि कर्नाटक राज्य की गाय की नस्ल है, यानी एन बी ए जी आर के अकॉर्डिंग अमृत महल है, उसकी उत्पत्ति स्थान कौन सा राज्य है, तो कर्नाटक राज्य। और भारत में इसके बारे में एक महत्वपूर्ण बात आपको याद रखनी है कि भारत में गाय की सबसे अच्छी भारवाहक नस्ल कौन सी है, अमृत महल। और इसी प्रकार नोट लगा के एक बात याद रखेंगे कि राजस्थान की सबसे अच्छी भारवाहक नस्ल तो नागौरी। तो यहाँ पे यह नागौरी आपको मिल गई।
और दोस्तों नागौरी के बारे में एक और महत्वपूर्ण फैक्ट आपको याद रखना है कि भारत में सबसे अच्छे बैल किस नस्ल के होते हैं, तो नागौरी नस्ल की जो बैल है वो भारत में सबसे अच्छे माने जाते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे नाम आया कंगायम और बरगूर। तो दोस्तों याद रखेंगे कंगायम और बरगूर दोनों ही तमिलनाडु की क्या है, गाय की नस्लें हैं। और बरगूर दोस्तों ये भैंस की भी नस्ल है। नोट लगा के लिखेंगे, अगर क्वेश्चन आ जाए कि बरगूर किस पशु की नस्ल है तो ऑप्शन में आपको मिले गाय, बकरी, भेड़, सुअर, तो आप गाय पे टिक लगाएंगे। अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि बरगूर निम्न में से किस पशु की नस्ल है, गाय ऑप्शन में न हो, भैंस ऑप्शन में हो, दूसरा ऑप्शन हो भेड़, तीसरा बकरी, चौथा आपका सुअर, तो आप भैंस पे लगाएंगे, ठीक है। तो याद रखेंगे बरगूर दो यानी बरगूर तमिलनाडु में एक गाय की भी नस्ल है और भैंस की भी नस्ल है। तो यहाँ पे नोट्स में मैंने नहीं लिखा है, तो आप नोट लगा के लिख लेंगे कि बरगूर है वो गाय के साथ साथ भैंस की भी नस्ल है। उसके बाद में हलीकर दोस्तों, हलीकर हम पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट। हलीकर के बारे में याद रखेंगे, हलीकर और अमृत महल दोनों ही कर्नाटक की क्या है, गाय की नस्लें हैं। अमृत महल के बारे में याद रखेंगे कि भारत में सर्वप्रथम कृत्रिम गर्भाधान किस नस्ल के अंदर किया गया, तो आप कहेंगे दोस्तों हल्लीकर नस्ल की गाय में सर्वप्रथम भारत में कृत्रिम गर्भाधान किया गया। और दोस्तों कहाँ पे किया गया, तो मैसूर में। कब किया गया, उन्नीस सौ उनचालीस में, ठीक है। तो दोस्तों याद रखेंगे जो हल्लीकर है वो कर्नाटक की गाय की नस्ल है और इसकी विशेषता आपको याद रखनी है कि भारत में सर्वप्रथम गाय की किस नस्ल में या किस पशु की नस्ल में सर्वप्रथम कृत्रिम गर्भाधान किया गया, तो गाय की कौन सी नस्ल हल्लीकर, कब किया गया, उन्नीस सौ उनचालीस, कहाँ पे, कर्नाटक के मैसूर में। और दोस्तों किस डॉक्टर के द्वारा, तो डॉक्टर का नाम भी याद रखेंगे यहाँ पे संपत कुमार, ठीक है। तो जब हम कृत्रिम गर्भाधान का टॉपिक पढ़ेंगे तो उस समय हम कृत्रिम गर्भाधान की कौन-कौन सी प्रक्रियाएं हैं, कौन सी विधियां हैं, भारत में कब किया गया, यानी भारत में तो ये यहाँ पे बता दिया, वहाँ पे और बताऊंगा विश्व में कब किया गया, सारी बातें हम करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमने बेचौर के बारे में पढ़ा जो कि एक भारवाहक नस्ल है बिहार की, तो याद रखेंगे। उसके बाद में हम देख लेते हैं कि जो द्विप्रयोजनी नस्लें हैं उनकी ट्रिक भी हम याद करेंगे और यहाँ तक पढ़ेंगे, ठीक है। तो द्विप्रयोजनी देख लेते हैं। तो दोस्तों द्विप्रयोजनी नस्लों के बारे में हम पढ़ते हैं, एक बार देख लीजिएगा। थार पारकर, गावलाब, पुंगनूर, कांकरेज, हरियाणवी, कृष्णा घाटी, देवली, निमाड़ी, अंगोल, डांगी, श्री, मेवाती, ये द्विप्रयोजनी नस्लें हैं। अब किस प्रकार ट्रिक है, किस प्रकार याद रखेंगे, तो दोस्तों जैसे ही मैं नाम लूंगा ट्रिक देखिएगा थारा, तो दोस्तों थारा से थार पारकर, तो थार पारकर दोस्तों एक याद कर लो कि द्विप्रयोजनी गाय की नस्ल है, ठीक है। जिस प्रकार हमने गोरी से नागौरी याद किया था कि नागौरी भारवाहक नस्ल है। उसके बाद में जो हम ट्रिक लगाएँगे वो सारी किसकी होंगी? भारवाहक की। इसी प्रकार द्विप्रयोजन में जो हम ट्रिक यूज़ करेंगे उसमें थारा थारा से थार पार्क, इसका मतलब ये जो ट्रिक है वो द्विप्रयोजनी गाय की नस्लों की ट्रिक है। तो दोस्तों ट्रिक क्या है कि थारा गाँव का, यानी थारा गाँव का पंगानूर का, यानी थारा गाँव कौन सा है? पंगानूर। थारा गाँव पंगानूर, यानी थारा गाँव कौन सा है? पंगानूर। और पंगानूर का कौन है? हरि कृष्ण देव। ये क्या करता है? नीम की एक गोल गोल डांग रखता है, यानी लाठी रखता है, जिसे स्थानीय भाषा में यानी गाँव में डांग कह देते हैं, तो अलग अलग नाम है। तो नीम की गोल गोल डांग क्या है? सिर में रखता है, ये ट्रिक है। अब दोस्तों इस ट्रिक में एक बार फिर से दोहराइए कि थारा गाँव, गाँव कौन सा? पंगानूर। पंगानूर का कौन है? तो हरि कृष्ण देव। क्या करता है? नीम की गोल गोल डांग है वो सिर में रखता है। तो इस प्रकार दोस्तों ट्रिक हमारी याद करेंगे, एक दो बार बोलेंगे याद हो जाएगी। तो थारा से थार पार कर, गाँव से गाँव लाव, पंगानूर से पंगानूर, कांक का से कांकरेज, हरि से हरियाणवी, कृष्ण से कृष्ण घाटी, देव से देवली, नीम से नीमाड़ी, गोल से अंगोल, डांग से डांगी, सिर से सिरी और मे से मेवाती। तो इस प्रकार आप याद रख सकते हैं। और दोस्तों बात कर लेते हैं अब ये जो द्विप्रयोजनी गाय की नस्लें हैं इनमें महत्वपूर्ण बातें हमें कौन सी याद रखनी है। तो दोस्तों बात करते हैं पंगानूर, जो कि पंगानूर जो कि गाय की नस्ल है, आंध्र प्रदेश राज्य की ये नस्ल है। और ये दोस्तों गाय की कैसी नस्ल है? बोनी नस्ल है, ठीक है। अभी मेरे पास मैंने पीडीएफ में फ़ोटो ऐड नहीं की इसलिए नहीं दिखा पाऊंगा, लेकिन दोस्तों ये आप देख लेना, पंगानूर गाय की नस्ल आप लगा लेना गूगल पे, क्रोम पे, वहाँ पे आपको ये नज़र आ जाएगी। बहुत ही बोनी सी गाय होती है, ठीक है। तो ये आंध्र प्रदेश की है। उसके बाद में दोस्तों कांकरेज, कांकरेज के बारे में दोस्तों याद रखेंगे कि गाय की देसी नस्लों में सबसे भारी नस्ल है कांकरेज, ठीक है, जो कि एक द्विप्रयोजनी नस्ल है गाय की। लेकिन दोस्तों वजन की बात करें, जैसे भारी नस्ल यानी भारी भरकम शरीर है, तो गाय की भारी भरकम शरीर वाली नस्ल कौन सी है? कांकरेज, देसी नस्लों में। जबकि विदेशी नस्लों में बात करें या फिर आपसे पूछे कि विश्व में गाय की सबसे भारी भरकम नस्ल कौन सी है, तो आप कहेंगे भारी शरीर वाली नस्ल कौन सी है, तो आप कहेंगे होलिस्टियन फ्रीजियन, जो कि विश्व में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय की नस्ल है। होलिस्टियन फ्रीजियन के बारे में दो बातें आपको याद रखनी है कि गाय में सबसे भारी नस्ल होलिस्टियन फ्रीजियन और गाय की देसी नस्लों में सबसे भारी नस्ल कांकरेज। और मैंने अभी आपको बताया था ये स्वाई चाल हेतु प्रसिद्ध है।
और गाय की देसी नस्लों में सबसे दूध में किसके सर्वाधिक वसा पाई जाती है तो आप कहेंगे कांकरेज। तो कांकरेज के बारे में तीन चार फैक्ट तो यहाँ पे मैंने याद करवा दिए, इतने ही फैक्ट हैं गाय के बारे में, कांकरेज के बारे में। कुछ हम जब कांकरेज डिटेल से पढ़ेंगे उस समय हम कर लेंगे, यानी कांकरेज है, इसका उत्पत्ति राज्य कौन से है, वितरण हमारे राजस्थान में पाई जाती है तो कहाँ पे पाई जाती है, ठीक है, वो बातें हम कर लेंगे। उसके बाद में दोस्तों देखिएगा हरियाणवी, हरियाणवी के बारे में फैक्ट याद रखना है कि भारत में गाय की सबसे अच्छी द्विप्रयोजनी नस्ल कौन सी है, तो आप कहेंगे हरियाणवी, ठीक है। इस प्रकार जिस प्रकार हमने पढ़ा था कि राजस्थान में सबसे अच्छी भारवाहक नस्ल नागौरी, भारत में सबसे अच्छी भारवाहक नस्ल अमृत महल, इसी प्रकार भारत में गाय की सबसे अच्छी द्विप्रयोजनी नस्ल हरियाणवी। उसके बाद में सिरी याद रखेंगे, सिरी से सिरी में सी है तो सी से सिक्किम, और साथ में आपको याद रखना है बंगाल यानी पश्चिम बंगाल। तो सिरी नस्ल दोस्तों द्विप्रयोजनी नस्ल है सिक्किम और पश्चिम बंगाल की। और बात करें कि ये किस जैसी दिखती है तो दोस्तों डिट्टो एचएफ जैसी दिखती है, यानी होल्स्टीन फ्रीजियन जैसी दिखने वाली गाय की देसी नस्ल कौन सी है तो सिरी, ठीक है। तो आज हमने इतना पढ़ा, लगभग क्लास छत्तीस सैंतीस मिनट की हो चुकी है। तो दोस्तों आज हमने इतना ही पढ़ा, कल हम पढ़ेंगे गाय के प्रकार, यानी देसी गाय कौन सी है, विदेशी गाय। देसी गाय की नस्लें तो हम लगभग हमने पढ़ी लिए, विदेशी गाय पढ़ेंगे, उसके बाद में संकर गाय पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये पढ़ेंगे हम कल। और ये क्लास आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे और एक प्यारा सा कमेंट करेंगे, जिससे मेरा हौसला अफजाई होगा। इसके अलावा इसको वीडियो को लाइक तो आपको करना ही है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। और दोस्तों अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे telegram channel UTKARSH STUDY को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।